प्यारे दोस्तों, आज की कलास में आपका स्वागत है आज हम आपको बताएंगे कि आप अपने गुसे को कैसे काभू कर सकते हो How to win angle आप अपने क्रोथ या अपने गुसे के ऊपर कैसे जीट राप्त कर सकते हो हम सबी जानते हैं कि जो गुस्टा है, जो ग्रोध है वो हमारी लिए हाने कारक है हमारी सफलता के लिए हाने कारक है तो क्यों ना इसको हम अपने जिन्दगी से हटा दें इसके ऊपर हम विजए पराप्त कर दें तो आईए आज इस कलास में हम सीखींगे कैसे हम अपने क्रोध को कंट्रोल करके सफ़ता की सीडियों के उपर जाकर सफ़ता को पुराप्त करें देखिए दोस्तों जब भी आप वो गुस्ता आता है तो अगर आप इन तीन स्ट्रेप्स को फॉलो कर लेते हो तो मुझे यकीन है कि आप अपने क्रोध के उपर विजे प्राप्त कर लोगे पहला स्ट्रेप है टू नाउ इफेक्ट्स देखो जब तक हमें किसी चीज़ का डिस अड़ा वरेगा तो हम उसको क्यों त्यारेंगे हैं हमें जानना चाहिए कि इसके क्या नुकसान है देखो ओन दा हैल्थ सबसे पहले जो गुस्सा है वो हमारी सिहत के उपर अटैक करता है हमारा ब्लेट प्रिशर हाई हो जाता है जिससे हमारा जो खून है वो खत्म होता जाता है तो सीधा ही है आप जो भी खाते हो जो भी पीते हो जब आपने एक समय में गुस्सा कर लिया एक समय में क्रोथ कर लिया तो आपका खून सुख जाएगा आपका जो खून है वो सुखता जाएगा आप कमजोर होते जाओगे कोई भी बिमारी है वो आपको बहुत च्छेती लगेगी क्यों? क्योंकि जो आपके अंदर कखो होना वो तो कम हो गया आप जब कमजोर होंगे तो बिमारी आपको च्छेती लगेगी इसलिए हमें क्लोड नहीं करना चाहिए ओन एलेशन्स यह याद रखिए कि जब जब हम किसी के साथ गुसा करते हैं यद गुसे से आग बबूला हो जाते हैं तो हमारा जो वहवाल है वो हमारे लिए दुश्मन को क्रेट करता है हमारे दोस्त कम बनते हैं यदि हम इसको कंट्रॉल कर लें अपने मन के उबर काब बर पर इसको कंट्रॉल कर लें तो हमारे लिए अच्छे बनेगे तो गुसे का लिए लेशन्स के उबर हमेशा ही विप्रीप रखाव पड़ता है तीसरी बात है कि आपना बिजनस देखो, business relations से मनता है, commercial relation का नाम ही business है यदि business में भी हम अपने customer को गुस्चे से बोलेंगे, मिठा नहीं बोलेंगे वहवार गुस्चे से भरा हुआ होगा, तो हम अपने customer को खो देंगे जब भी आपका बिहेवियर बहुती गुस्य वाला तथा आप बहुती छेती आग गुबूला हो जाते हो तो आपके कश्चमर आपसे भाग जाएंगे जब आप बिजनस में फील हो जाओगी तो जिन्दगी में कैसे सफर होगे तो यह है इसके एफेक्ट है इसको हमेशा यहां रखिए गुस्सा आपके सियत खराब करेगा गुस्सा आपके दोस्तों को आपसे दूर ले जाएगा गुस्सा आपके बिजनस को चोपड़ करे देगा तो इसको कभी नहीं करना तो पहला स्ट्रेप ही आप को कंट्रोल करने के लिए ताकत देगा दूसर स्ट्रेप हम जानते हैं तो नाउना रीजन्स आफ दा एंगर विद पीस देखो शांती से ना जब भी कभी गुस्सा हो बार बार आप किसी के साथ गुस्सा हो रही हो तो यह है याद दखिए कि गुस्से में डिसीजन हमेशन गलत होते हैं आप समस्या का हल नहीं डूनते बलकि गुस्से में आप समस्या को और भी बढ़ा देते हो तो हमें शांती से बैठ कर, विचार करना चाहिए वोई विवेक शीर से हमें विचार करना चाहिए कि समस्या क्या है, उसका final solution क्या होगा जब आप यह सोछ लोगे कि इस समस्या का final solution क्या होगा तो आप आगे बढ़ सकते हो तो वो शांती से मिलेगा माण लीजी, पत्यों पत्यों आपस ने जड़ा करते हैं तो तो पत्य विवेख्षियर है, पत्य विवेख्षयर नहीं है तो पत्य का यहां फर्ज है कि वह अपने कमरे में बैठ जाए शांती से विचार करें, कि क्या इसन है, गुसा क्यूं हो रहा हूं मैं या मेरी धर्म पतनी मुझ़ पे गुस्सा क्यों हो रही है तो आपको बहुत सारे सुलूशन मिलेंगे उन सुलूशन को एक कॉपी बे नोट कर दीजिए सबसे बेस्ट सुलूशन को फरस्ट टाइम आप प्लाई कीजिए और आपको सफलता मिलेगी आपकी समस्याएं दूर होंगी ऐसे ही हर गुस्से के पीछे कोई या कोई रिजन होता है उस रिजन को आपने शांती से सॉलू करना है कभी भी गुस्से को एक सादन मान कर समस्या भाल मत किजिए कुछ समझिए आप तीसरा है स्ट्रेपस Increase your self-confidence for fighting with anger दिखो जब आप में आत्म विश्वास होगा तभी आप गुस्से से युद्ध कर सकते हो क्लोद के उपर विजह प्राप्त करने के लिए सबसे पहले हमें आत्म विश्वास होना जुली है क्लोद अपने आप में बहुत बड़ा राक्षस है और जब तक आपकी आत्म शक्ति एप नहीं है आप इसके उपर कभी विजह प्राप्त नहीं कर सकते है तो इसके लिए कुछ साथियों का होना आवर्शक है ऐसी शक्तियां अपने में लेके आई है जिससे आप उससे फाइट कर सकते हो जब आपको पता है कि आपका दुश्मन आपसे ज़्यादा ताकत वाला है तो आपको अपने में वो शक्तियां लेके आने पड़ेंगी कुछ ऐसे हथियार लेके आने पड़ेंगे जिससे आप क्लोध रूपी दुश्मत से फैल कर सेखो सबसे पहले है यूज हमर इसका मतलब ये है निमर्ता कोशिश केजिए जन्दगी में आपके 24 गंटे निमर्ता में बीते हैं आपकी जुबान जो है वो हमेशा ही मीठा बोलने के लिए उत्सक हो जिस समय आपकी जुबान मीठा बोलने के लिए उत्सक होगी 24 गंटे अपने मन में ये रिमार्ण करते रहे कि मैंने मीठा ही बोलना है अपनी जुबान से एक शब्द भी तीखा नहीं बोलना मैंने किसी को गाली नहीं देनी तो आप ये समझ जाएगी की आपकी जुबान आपके साथ चलेगी एक हत्यार बन जाएगी इस गुसे के खिलाफ Relax जितना हो सके अपने आपको relax सके अपने आपको बहुत इश्रान तके Relax session में जाएए Meditation में जाएए आँखें बंद के जिए क्योंकि जब आंके कुलती हैं तो वो क्रोध का साथ देती हैं आंकों को बंद केजिए, कानों को सुनना बंद केजिए ग्यान शक्तियां जो हुआई ग्यान की इंद्रियां हैं वो स्योग देती हैं क्रोध में तो एक्षन होता है हाथों से लाथों से तो पांच करम इंद्रियां पांच ग्यान इंद्रियां इनके माद्यां से क्लोध हमारा जीमन नश्ट करता है तो अपनी ग्यान इंद्रियों को अपने कंट्रोल में लेके आईए उसको आपने रेलेक्स देना है अगर आपको लगता है कि क्लोड आपके ओपर हवी हो रहा है तो आपके ग्यान इंदरी है जुबान आपके ग्यान इंदरी है आँखें आपके ग्यान इंदरी है कान तो इनको बंद केजिए इनको बंद केजिए चेंज दा इन्वाइमेंट तो देखो एक महौल बनता है उस महौल में आपने किसी के उपर बलेम लगाया दूसरे ने आपके उपर भी बलेम लगाया आपने किसी को गाली दी दूसरे ने भी आपको गाली दी ना उसमें यह देखा जाता है वो आपका भाई है वो आपका पिता है या वो आपके माता है क्रोल आपको पाकल बना देता है असल में उसके लिए आपको अपना इनवार्मेट चेंज करना हुआ बस एक सेकेंड भी अगर वहां आप खड़े रहे तो मानिए कि आप अपने जिन्दगी ख़ाब कर रहे हो मानिए कि आप अपना दुश्मन पाल रहे हो तो अपने आपको कमजोर मत समझे यह आत्मिश्वास पैदा कीजिए कि मैंने वहां से भागना है उस इनवार्मेंट से भागना है तो सफलता आपके पीछे भागेगी जिस समय क्रोई क्रोधी व्यक्ति आपको दिखाई दे तो उसी समय वहां से भाग निकलिए भाग निकलिए उसी समय फोर्गिब तो यह भी आत्मिश्वास आपका बढ़ाएगा शाना कर दीजिए अरे भारी जो क्रोध करता है वो तो मुलक है तो हम क्रोधी बन रही हो अरक्षाना कर दो शाना की शक्ति अपने में लेके आएए तदा इस चार थ्यारों को जब आप अपने में लेके आएएगे तो आपका आप मिश्वास बहुत ही इंक्रीज हो जाएगा तो क्या करना है इसको इस्तमाल करना है पहला स्टेप इस्तमाल करीजिये हमेशन यार दुख्षा एखके घुछा हमारे लिए खतर नाक है हमारे जिन्द परिए सबसे बड़ा खतरा गुस्षा है दूसर स्टेप बहुत ही शांती से क्या रिजन है गुसा आपने क्यों किया क्लोड आपने क्यों किया इस प्रिशन का जवाब आप लिखिये एक कोपी के ऊपर बहुत ही शांती से है तीसरा, अपने में आत्मिश्वास लेके आए कि मैंने जिन्दगी में कभी क्लोड नहीं करना आत्मिश्वास लेके आए कि हाँ यह क्लोड मुझे पर हावी हो रहा है, इसको मैंने क्रट्रोल करना है कॉट्डर्व करने के लिए अपने में निमरता मिठा बोलना लेकर आना है शंती से सोचना है आंके बंद करनी है काँ बंद करना है SH Oftentimes Prime अपना वाता वहन हो रहा है वहां से भागना है जितनी तेजी से भागो कि उतना ही क्लोड आप में कम होता जाएगा जितना हो सके शमार कीजिए अपने में इतनी शक्ति ले गया यारे भाई शमार कर दो आपका वना खून सुख जाएगा आप अपने टाइगर्ट से पीछे हर जाओगे आपका लक्ष बहुत ही उचा है तो यह मैं आपको नहीं सिखा यह मैं अपने आपको सिखा रहा हूँ तो मुझे इस किया शक्ता है क्योंकि मैंने बदलना है और मैं खुद बदलूँगा तो दुनिया बदलेगी है ओके धन्यवाद